हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Chain Rule, जिसको कई जगह आपको Total Derivative के नाम से मिलेगा या फिर Differentiation of Composite Function के नाम से ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा और मैं डेप्थ में बताना चाहूँगा कि Chain Rule के बाद उसका डिडक्शन आता है कि Differentiation Implicit Function अगर कोई है तो वो डिडक्शन, और उसके बाद Change of Independent Variables भी एक टॉपिक रहता है। ये सब में भी मैं ज़रा सा आपको थोड़ा अंतर क्या है वो समझाऊंगा ताकि आपके Concept की अच्छे से क्लैरिटी रहे कि हम लोग क्या एग्जैक्टली कर रहे हैं। ये सब मिला के प्रॉपर एक टॉपिक बनता है, नहीं तो क-, कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ में अलग-अलग टॉपिक रहते हैं। किसी यूनिवर्सिटी में सिर्फ ये टॉपिक रहेगा, बट आपको ये दोनों भी सीखने पड़ेंगे। हर चीज़ इंटर रिलेटेड है तो पूरा ही आपको सीखना है। Then उसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं। यहाँ पर मैं एक न्यूमेरिकल कराऊंगा कि let's say u is a function of x y, that is it is a composite function. अब Composite Function का एक बार मैं आपको हल्का सा आइडिया दे देता हूँ कि क्या है। So basically a composite function is a function which depend on another function. जैसे अगर मैं कहूँ u एक फंक्शन है, let's say log x plus y, let's say अब u जो है, u is a function of x y, but ये अगर x मैं कहूँ x is equal to let's say 3t और y मैं कहता हूँ 5t square. सो ये जो x है इसको हम लोग 3t बोल सकते हैं, क्योंकि ये x की वैल्यू भी किसी और, मैंने बोला ना which depend on another function, function, तो ये भी किसी और, लेट से ये t का कोई फंक्शन है, ठीक है, उस पर डिपेंड कर रहा है और वहां से अपनी वैल्यू डेराइव कर रहा है, ठीक है, या फिर कोई इंडिपेंडेंट एक्स्ट्रा वेरिएबल हो सकता है, उस पर हमारे मेन फंक्शन की वैल्यू डिपेंड करती है। तो ऐसे फंक्शंस को हम लोग Composite Function कहते हैं। इसमें मैं इम्प्लिसिट का भी आपको, अ, डेफिनेशन दे देता हूँ। बेसिकली क्या है, अगर कोई भी फंक्शन है एफ एक्स वाई, कोई भी फंक्शन है, दो वेरिएबल, चार वेरिएबल, कितने भी variable, if that is equal to zero, then हम लोग ये कह सकते हैं कि ये जो फंक्शन है इम्प्लिसिट है। इसका मैं अभी आपको प्रॉपर बाद में दिखाऊंगा। तो आपको Concept आई होप समझ में आ गया है कि कंपोजिट क्या है और कोई इम्प्लिसिट आया, कंपोजिट का डिफरेंशिएशन करेंगे हम लोग, इम्प्लिसिट का करेंगे, और Change of Independent Variables देखिए आप क्या है। अभी क्या है, मैंने बोला कंपोजिट में कि ये जो जितने भी वेरिएबल्स हैं ये किसी अगर ये कहीं डिपेंड कर रहे हैं किसी फंक्शन पे तो वो किसी एक सिंगल वेरिएबल का है, यहाँ भी टी का है, यहाँ भी टी का है, ठीक है। बट अब अगर मैं कहूँ कि u is equal to f x y और जो x है वो एक फंक्शन है t1 और t2 का, y है एक फंक्शन t1 और t2। अब एक से ज़्यादा वेरिएबल्स आ गए यहाँ पे, तो आपका change of independent variables topic this comes into play and उसमें जो आप फॉर्मूला सीखेंगे वो आपको यूज़ करना होगा। I hope अब आपको क्लियर है। यहाँ पर ये जितना भी है डिपेंडेंसी वो एक सिंगल वेरिएबल पे है, चाहे इस फंक्शन के कितने भी वेरिएबल हों, बट या, बट यहाँ पर अगर दो वेरिएबल थे, ये भी अलग दो वेरिएबल पे डिपेंडेंट है, मतलब मैं कहूँ x और y भी अलग अलग टी वन टी टू पे डिपेंडेंट है, तो ठीक है, तब आपको change of independent variables use करना पड़ेगा। I hope this much is clear. अभी जो इंडिविजुअली इन टॉपिक्स को दोबारा देखेंगे, अब हम सिर्फ Chain Rule में देखते हैं कि हमारा किस तरह से अब हमें यूज़ करना है। ये Concept आप समझ गए कंपोजिट का। सो, अब Chain Rule एक बार देख लेते हैं। U is a function of x and y। हम लोगों को क्या फॉर्मूला निकालना है जो वो मैं आपको बस बता देता हूँ। एक्स वाई सेपरेट फंक्शन है, लेट से वेरिएबल टी के। अब अगर मुझे कहा जाए कि मुझे निकालना है differentiation of u with respect to t, अब इसका मुझे इसके साथ, क्योंकि ये जो है x और y अगर नॉर्मल चाहिए होते तो ले लेते, बट मुझे अगर इसके साथ चाहिए, क्योंकि ये भी किसी पर डिपेंड कर रहे हैं, तो मैं कैसे निकालूंगा, उसका पूरा एक डेरिवेशन रहता है, बट डेरिवेशन आपका एग्जाम में नहीं आएगा, आपको सिर्फ जो फाइनल रिजल्ट है वो ध्यान में रखना होता है। So d u by d t is equal to, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, डेल यू एक बार मैं x के साथ डेल एक्स मल्टीप्लाई में d x by d t, अगली बार पार्शियल डिफरेंशिएशन करूंगा u का y के साथ d y by d t. ये फाइनल आपका रिजल्ट आता है जो आपको याद रखना है। अगर कभी आपसे जब Numericals में पूछेगा, वो आपको देख के समझ में आ जाएगा कि पूछ क्या रहा है, उस हिसाब से मुझे अप्लाई करना है फॉर्मूला।
अगर मैं ये डी यू की बात करूँ, this will be equal to del u by del x d x plus del u by del y d y. This is called d u is called total derivative of u. Formula आपका मेन ये है, बस मैं यहाँ पे Concept बता रहा हूँ, ठीक है। अब इसकी जो डिडक्शंस हैं उनके बारे में बाद में बात करेंगे, जो मैंने ऊपर आपको डिस्कस किया था कि ये आपका जो डिडक्शन है यहाँ पर इम्प्लिसिट फंक्शन के लिए, बेसिकली ये अगर इक्वल टू ज़ीरो और इंडिपेंडेंट वेरिएबल, वो नेक्स्ट वीडियोस में बात करेंगे। अभी हम लोग इसके बाद बात करते हैं, ये फॉर्मूला बस आपको याद रखना है। एक न्यूमेरिकल देखते हैं कि इसके Numericals कैसे आते हैं। So our numerical says if u is equal to sine inverse x y, x minus y, x is 3t and y is 4t cube. तो एक तरह से मैं कहूँ u is a function of x and y, आप ये देख के समझे क्वेश्चन को। और x जो है वो t पे डिपेंड कर रहा है, then y भी t variable पे डिपेंड कर रहा है। X और y की इंडिविजुअली वैल्यूज कहाँ से आ रही हैं? T से आ रही हैं। तो अब ये बोल रहा है कि du by dt मुझे बताइए कि ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। सो, इस तरह से तो आपको प्रॉपर क्वेश्चन पढ़ के समझ में आएगा कि मुझे क्या करना है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ एक वेरिएबल पर डिपेंड कर रहा है, तो इसका मतलब मैं समझ जाऊंगा मुझे Total Derivative वाला फॉर्मूला अपना यूज़ करना है, Chain Rule अपना यूज़ करना है, और मैं यहाँ पर यूज़ करके उसको रिजल्ट अपना निकालूंगा। मेरा फॉर्मूला कुछ इस तरह था, डेल you x है तो सबसे पहले डेल एक्स, फिर d x by d t, ठीक है, del u by del y, d y by d t, ठीक है। नेक्स्ट अब इसको करके देखते हैं हम लोग। Del u by del x, एक तरह से मुझे u को with respect to x differentiate करना है, that's it, ठीक है। तो अब बेसिकली क्या है, जितने भी वेरिएबल हैं उनको एक एक बार उसके रेस्पेक्ट में, u के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते जाओ। अगर यहाँ तीन वेरिएबल भी होते तो प्लस वो थर्ड वेरिएबल भी ऐड हो गया होता। इसी तरह से Chain Rule का फॉर्मूला चलता है। पर u is equal to sine inverse x minus y है, आपको पता है साइन इनवर्स x का फॉर्मूला अब मैं यहाँ पर पुट करूँगा, डिफ्रेंशिएट करूँगा with respect to x, so that will be one divided by root one minus x minus y square.
एंड देन यहाँ पर आप देखिए x is equal to three t है, ठीक है, यहाँ del u by del x हो गया। अब d x by d t जो है आप देखिए थ्री टी को अगर मैं देखूं तो that will be three only, क्योंकि टी वन हो जाएगा, तो ये हो गया। नेक्स्ट अगेन हम लोग यहाँ पर करते हैं सेकंड जो वैल्यू है del u by del y, तो यहाँ पर इसको तो y के रेस्पेक्ट में करते हैं, चलिए करते हैं वन। सो ये तो इस तरह हो गया। So now d y by d t, y है four t cube, d y by d t मेरा आ जाएगा थ्री, ये इधर गया ट्वेल्व हो गया टी स्क्वायर, तो यहाँ पर मैं ट्वेल्व टी स्क्वायर ऐड कर देता हूँ, ठीक है, इसको आप हटा दीजिए, ये आ गया पूरा। अब यहाँ पर एक और चीज़, क्योंकि यहाँ पर y के रेस्पेक्ट में करा था तो एक नेगेटिव वन भी आ जाएगा, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा और नॉर्मलाइज कर लेते हैं, इसमें आगे कॉमन लेके और आगे करते हैं थोड़ा सा। नाउ इसके बाद हम लोग और सिंप्लीफिकेशन इसकी कर लेंगे। आप देखोगे यहाँ से आप थ्री को कॉमन ले लो, ये थ्री कॉमन ले लिया, one minus four t square हो गया। ये बेसिक डेनोमिनेटर दोनों में सेम था, सो यहाँ पे ये स्क्वायर सेम आएगा, ठीक है, ये सेम था, इस तरह से आ गया। नाउ एक्स और वाई की जो वैल्यूज़ थी, एक्स की थ्री टी थी, वाई की फोर टी क्यूब थी, वो मैं पुट कर देता हूँ। इसका होल स्क्वायर है, ये आगे खोल के इस तरह से हो जाएगा। देन और सिंप्लीफाई कर करके आपको फाइनल आपका रिजल्ट मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको Numericals करने हैं। बेसिक यही था आपका कि आपको स्टार्टिंग में आपको क्वेश्चन समझना है कि वो क्या कहना चाह रहा है, फिर उसमें अकॉर्डिंगली आपको रूल लगाना है। देन उसके बाद सारा खेल बेसिक आपकी डिफरेंशिएशन का बचता है, जो कि आप इलेवन ट्वेल्थ में बहुत अच्छे से सीख के आए हैं। ये सिंप्लीफिकेशन मैं आपको नहीं डिस्कस कराया क्योंकि दिस इज़ वेरी सिंपल। आप यहाँ पे कॉमन लेंगे, फिर आप करके चीज़ें आपकी हो जाएंगी सॉल्व। फाइनली आपका रिजल्ट कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि इम्प्लिसिट फंक्शन जो है उसमें अगर डिफरेंशिएशन करना है, क्योंकि डिडक्शन है यहाँ पर ही, अगर मैं कहूँ कि ये फंक्शन ऐसा है अगर जिसका x y equal to zero हो, तो फिर कुछ चीज़ें हैं d square y d x square आपको निकालना रहता है क्वेश्चंस में, तो वो कैसे आएगा, ये बेसिकली कहता यहाँ से हमें डिड्यूस करना पड़ता है। वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको कराऊंगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। प्लीज़ सपोर्ट करें, गिव अवे हमारा है, कमेंट और लाइक करना है बस वीडियो को। Thanks for watching.